अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी की एक ज़रूरी इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर आप सऊदी में इस तरह की गलती करते हो तो आपको तुरंत गिरफ्तार किया जा सकता है। मतलब ये है कि आपको यह नियम जानना बेहद ज़रूरी है। अगर आप सऊदी अरब में अभी रह रहे हो, चाहे आप सऊदी अरब में कितने भी साल से हो या सऊदी अरब में अभी नए जा रहे हो, तो आपको यह रूल्स समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि गलती करने पर आपको या तो जुर्माना होगी या तो आपको मौत के घाट उतारा जा सकता है। इसके अलावा और भी कई रूल्स सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से लागू किए गए हैं, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि सऊदी अरब के अंदर शरिया कानून चलता है और सऊदी अरब के अंदर सख्त नियम भी लागू है। दुनिया भर से सबसे सख्त नियम सऊदी अरब के अंदर हैं, इसलिए अगर आप गलती करते हो तो आपको तुरंत गिरफ्तार किया जा सकता है। सऊदी अरब में डबिंग एक तरह से पूरी तरह से प्रतिबंध है। मतलब 2017 में एक ऐसा देखा गया था कि जो लोग नृत्य करते हैं, नाचते हैं, तो यहाँ पर पूरी तरह से इन चीज़ों को प्रतिबंध किया गया था। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि सऊदी सरकार का कहना है कि ड्रग्स या नशीली दवाओं का उपयोग करके ये लोग ऐसा करते हैं, मतलब नाचते कूदते हैं, तो ऐसे में इस पर पूरी तरह से 2017 से प्रतिबंध किया गया है। दोस्तों, सऊदी अरब के मस्जिद अल मुहंदिस पश्चिम शहर तैफ में एक समारोह में प्रदर्शन कर रहे थे, जहां पर एक महिला मंच पर नाच कर रही थी और उसके बाद में बीच-बीच में एक पुरुष उसके बीच में गले लग रहा था, तो ऐसे में उसको तुरंत गिरफ्तार किया गया। और यहाँ पर क्या हुआ कि जो उसने वीडियो है वो सोशल मीडिया पर डाला, उसके बाद में जो सुरक्षाकर्मी है उसको तुरंत जो है पकड़ लिए। तो ऐसे में आप कोई भी इस तरह की गलती ना करें। और ये घटना गहन रूढ़िवादी देश में असामान्य है, मतलब एक तरह से ये गलत तरीका है। अभी-अभी महिलाओं को संगीत समारोह, खेल मंच में पूरी तरह से भाग लेना शुरू कर दिया गया है, मतलब कुछ जगहों में ऐसा भी, यानी सऊदी कानून के तहत आप ऐसा काम कर सकते हो जो रूल्स के खिलाफ ना हो, तो ऐसे में आपको ये सतर्कता होना चाहिए। सऊदी अरब के अंदर कुछ लोग जादू टोना का कार्य करते हैं, तो ऐसे में हम आपको बता दें कि 2012 में एक लड़की को इस आरोप में मार दिया गया था। और आगे कहा गया है कि सऊदी में जादू टोना टोटका के आरोप में पाए जाने पर दोषी पाया जाता है, तो इसमें क्या होता है कि कोई भी विवरण देखा जाता है और सऊदी अरब में एक आपराधिक अपराध माना जाता है। अगर वो स्वीकार करता है तो उसके खिलाफ तुरंत कड़ी कार्रवाई की जाएगी और उसको गिरफ्तार किया जाएगा। अगर यहाँ पर शराब की बात करें तो 2015 में एक 74 वर्षीय ब्रिटिश व्यक्ति को घर का मतलब घर में एक शराब बना रहा था, उसके बाद में उसको एक साल के लिए जेल में रखा गया था। उसका परिवार चिंतित था, उन्हें सार्वजनिक रूप से दंडित किया जाएगा। मतलब ये मान के चलिए कि अगर आप शराब बनाते हो या बेचते हो या ऑनलाइन कुछ भी ऐसा कार्य करते हो या ऑफलाइन करते हो तो यहाँ पर आपको गिरफ्तार किया जा सकता है, वो भी तुरंत। दोस्तों, सऊदी अरब के अंदर रेस्तरा में खाना खाना, यानी कुछ सऊदी अरब के अंदर ऐसे रेस्तरा हैं जहां पर सिर्फ महिलाओं को आदेश है वो जाकर अकेले अपना ऑर्डर कर सकती हैं और जो खाना है वो खा सकती हैं। यानी अगर आप अकेले हो तो आप किसी भी रेस्तरा में ना जाएं, मतलब बड़े रेस्तरा में, क्योंकि ये भी अपराध माना गया है और ऐसे में आपको गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि अभी अगर आप सऊदी अरब के अंदर अपना जन्मदिन मनाते हो तो वो भी रूल्स के खिलाफ है, क्योंकि इन जगहों में इस्लाम ने पूरी तरह से बैन रखा है। आप ऐसा कहीं भी किसी भी जगह सऊदी अरब के अंदर नहीं कर सकते हो। दोस्तों, सऊदी अरब के अंदर जन्मदिन इसलिए बैन किया गया है क्योंकि ये अंग्रेजी रीति रिवाज के अनुसार आता है, इसलिए इसको जो है बैन किया गया है। सऊदी अरब के अंदर L G B T Q संबंध, मतलब अगर आप समलैंगिक या इस तरह का कार्य करते हो तो भी आपको तुरंत गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके अलावा हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब में जाते हो ट्रैवल करने के लिए या आप पुराने हो तो आपको यह नियम जानना बेहद ज़रूरी है। मतलब यहाँ पर क्या होता है कि अगर कोई भी आप घर का फ़ोटो खींचते हो, लोगों की फ़ोटो खींचते हो, यानी इमारत की फ़ोटो खींचते हो, तो ऐसे में इस पर पाबंद लगाया गया है और अगर कोई भी आप ऐसी गलती करते हो तो आपको सीधे जेल में डाला जाएगा और यहाँ पर साइबर अपराध का उल्लंघन माना जाता है। यानी तस्वीर ऑनलाइन पोस्ट करते हो या पेपर लिखते हो तो आपको ऐसी गलती नहीं करना है, किसी भी जगह इमारत में या कहीं भी लोगों की फ़ोटो नहीं खींचना है। दोस्तों, अगर आप फोटो या वीडियो बनाते हो, सोशल मीडिया पर अपलोड करते हो तो ऐसी गलती ना करें। अगर आप ऐसा करते हुए पाए भी जाते हो तो आपको तुरंत जेल एक साल की की जा सकती है। इसके अलावा एक लाख से लेकर पाँच लाख रियाल तक आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है, इसलिए आप कोई भी ऐसी गलती ना करें। बाकी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करें। दोस्तों, ये जितने भी रूल्स हमने बताए इसके बारे में और भी आपको कुछ जानकारी होना चाहिए। मतलब यहाँ पर यह है कि जितने भी रूल्स हमने बताए ये 2017 के साइबर क्राइम के अनुसार आते हैं। मतलब यहाँ पर अनुच्छेद तीन के अनुसार ये माना जाता है कि आप जो है किसी भी जगह फोटो ना लें, यहाँ पर सारी चीज़ें गोपनीय होती हैं।